फिर टसर सिल्क के बारे में तो आपको मालूम ही होगा and I am very sure कि आप में से कई लोगों के पास टसर सिल्क की साड़ी भी होगी। लेकिन आपको पता है सिल्क कैसे बनता है? ये बनता है एक कीड़े के लार्वा से। ये कीड़ा जनरली अर्जुन के पेड़ में पाया जाता है। इस कीड़े को पहले पालते हैं, फिर ये लार्वा चार महीने तक खुले में और बाकी के आठ महीने अपने कुकून में रहता है। इसके बाद कुकून को धूप में सुखा देते हैं ताकि इसके अंदर का कीड़ा मर जाए और अगर इसको नहीं सुखाया तो फिर उसमें कीड़ा ज़िंदा रहेगा और सिल्क का धागा नहीं निकल पाएगा। फिर उस कुकून में एक पतला सा छेद किया जाता है जिससे धागा निकलता है। एक कुकून से अप्रॉक्सीमेट वन किलोमीटर लंबा धागा निकल जाता है। इसका स्पेशलिटी ये होती है कि ना तो ये उलझता है और ना ही ये टूटता है। फिर रीलिंग मशीन के यूज़ से पाँच कुकून को लेकर उनमें से धागा निकाला जाता है। उन पाँच को मिलाकर एक धागा बनता है, क्योंकि ये धागा इतना पतला होता है कि उससे कपड़ा नहीं बना सकते। इससे पाँच धागों का एक धागा बना और उसके बाद ये फर्दर प्रोडक्ट्स बनाने के लिए यूज़ किया जाता है।